प्रोसेस स्टेट के बारे में पिछली वीडियो में हमने डिसकस किया था प्रोसेस के बारे में प्रोसेस के बारे में हमने डिसकस किया था उसके अंदर प्रोसेस स्टेट के नाम से कि भई जो प्रोसेस की स्टेट जो करेंट स्टेट अभी क्या है उसको भी स्टोर करता है आपका प्रोसेस स्टेट के बारे में तिस वीडियो स्पॉंसर बाई Cryo, Cryo's world's leading work experience based learning platform जहाँ पर आप अपनी software skills को enhance कर सकते हैं साथ ही साथ top development job भी grab कर सकते हैं unlike usual courses, Cryo में आप full stack development या backend development सीखने वाले हैं but by building industry level projects in a real development environment at the end of each program आप बहुत सारे projects कर चुके होंगे जिससे आपका resume और effective हो जाएगा और एक strong github profile भी बन जाएगी आप full stack या backend development में क्या क्या tech यूज़ करने वाले हैं वो सब भी आपको यहाँ visible है साथ ही साथ आपको personalized career assistance भी मिलने वाली है ताकि आपकी dream job की double charity हो आपको करना क्या है? description में link में attach कर देता हूँ उसके थूँ जाके आपको maximum possible discount मिल जाएगा और साथ ही साथ कुछ free resources का भी access आपको मिल जाएगा तो फटाफा description में जाएए link यूज़ करके एक बड़ी आसी placement लीजिए और मुझे party दीजिए thank you process state process state क्या होता है? कोई भी एक process जो होती है ना वो अपने पूरी life cycle में अगर प्रोसेस की life cycle की बात करूँ process की life cycle में क्या-क्या आएगा right from its new state new state मतलब generation से लेके generation से लेके termination तक generation से लेके termination तक उसके बीच में क्या-क्या होता है एक process के साथ कौन-कौन से different state से होके एक process गुजरती है उसके बारे में अभी हम discuss करेंगे ठीक है तो आगे बनने से पहले हम श्राट ओर देज़ेते हैं हमाई sponsor को ताकि आपका flow न बिगड़े तो चलिए continue करते हैं तो process states में सबसे पहली state जो आती है वो आती है new state new state अब new state क्या होती है new state होती है कि जब OS आपका प्रोग्राम को process में convert कर रहा होता है यानि कि जब यह process हो रही होती है तो उस point पे उस particular process के PCB के अंदर process state क्या लिखी होती है new यानि कि जब कोई प्रोग्राम कि process में convert हो रहा है यह process हो रही है यह process हो रही है जिस जब यह हो रही होती है तो उसको बोलते हैं new state अभी वह बन रही है process मतलब अब दूसरा type है इसका ready state ठीक है ready state क्या है process जो है वह बन चुके प्रोसेस को हम memory में ले के आ चुके है तो जो process को memory में ला चुके है और process जो memory में पड़ी होती है जिस एरिया में होती है इसको ready q भी कहते हैं हमने डिसकस किया ready q ठीक है तो जो प्रोसेस है प्रोसेस है वो memory में है ठीक है ready q में पड़ी हुई है process ठीक है अब ready q क्यों कह रहा हूं मैं इसको कि यह बस execution के लिए तयार ही है मतलब इसको बस cpu चाहिए ठीक है यह वेट कर रही cpu मिलते ही cpu जैसे schedule होगा यह निकल पड़ेगी बस ठीक है तो ready q यह है तो ready q में बहुत साई processes हो सकती है एक साथ हमने देखा है कि multi programming OS के अंदर ready q में एक से ज्यादा processes हम रखते हैं ताकि basically degree of multi programming increase कर सके हैं ठीक है तो यह होगा आपका दूसरा state ready ready के बाद तीसरा state क्या आएगा तीसरा state आएगा running state ठीक है running state running state नाम से पता चल रहा है मतलब finally ready q से एक particular process को cpu allocate हो चुका है तो मैं बोल सकता हूं कि p1 process है उसको cpu जो है वह allocate हो गया है ठीक है अब वह एक्जियूट हो रही है तो इस point पे उसके PCB के process state वाले जो पर्टिकुलर एरिया है वहां क्या लिखा होगा running state की अब process running state में है ठीक है अब running करते हुए क्या आता है हमने किया है कई बर क्या होता आयो की instruction आजाती है आयो की instruction आजाती है तो हम waiting state में चले जाते हैं ठीक है चौति स्टेट है हमारी waiting state waiting state में क्या करते हैं यह wait कर रही होती है बस आयो के लिए कि आयो completion हो जाए तो मैं continue करूँ ठीक है अब पांचवी state क्या होती है पांचवी state हमारी होती है termination state कि अब प्रोसेस जो है वह फिनिश हो चुकी है वह अब उसका वजूद उस पर्टिकुलर जॉब प्रोसेस का वजूद अब नहीं है करते हैं इसको यह एक पूरी प्रोसेस का लाइफ सैकल को बता रहा है इसके दोरान उसका जो स्टेट होगी वह क्या होगी न्यू स्टेट होगी तो मैं कह सकता हूं कि यहां कहीं डिस्क होगी डिस्क से चीजे उठ उठके यहां पर आ रही है तो इसको इस पर जो जा रही है यह इस टाइम न्यू स्टेट में है अब स्टेट के बाद जैसे है process पूरी बन चुकी है वो प्रोसेस बनने के बाद हम सारी at और दाल देते हैं तो क्वाम स लख से नाYes मौड्यूल है जो क्या करता है वह करता है से जतने भी जोब पड़и हैंसे उनको सीप्यू पकट आडे का काम सीप्यू प्रोवाइड करने का सीप्यू डिस्पैच करने का रहा है तो इसलिए मैं लिख रहा हूं यहां पर सट र्निंग पे आ सब्सक्राइट करने बीच में दो तरीके हैं या तो वो आयो करने चली जाएगी हमने डिसकस किया है या तो आयो करने चली जाएगी अगर आयो करने गई तो इस कि वेंट पर क्या होगा वो वेटिंग स्टेट पर यहां पर वेट करेगी पर सरस्ट में बेटिंग कрем है इस help है मालर वेटिंग स्टेट पर है मालो hon में सकती है दूसरी चीज सकती है कि इसका टाइम शेरिंग वाले सिस्टम्स के इंदर उसका टाइम कॉंटम खतम हो गया तो वापस से रेडी क्यों में आ जाएगा इसको मैं इंटरप्ट कितरे हैं इस काम के लिए तो एक इंटरप्ट जनरेट होगा कि यह पर प्रोसेस पीवन यहां पर चल रहे थी पीवन तेरा उने के बालों वीटिंग में चली गई बैं थे गर चली गई और दूसरी वीडियो मогरश कोशी कोuga कर रही है। इस तरीके से चीज़े चलेंगी जैसे रनिंग स्रेट है अब मालो कोई प्रोसेस जो है वह एक्जिक्यूशन उसका खतम हो गया है तो इसके बाद वह एक्जिक्ट में जाकर टर्मिनेट चले जाएंगे ठीक है तो इस तरीके से काम होगा जो भी मैं पीछे बात कर रहा था उ चले जाए जाएंगे तो यहांसे हट जाएगी तो यहांसे प्लस्तों सत्रों होगा अब उसके बाद मालो मैं मान लेता हो Iska को ब्ला किसका आयो आयोगा व्य symptoms हूं wilt करने गए हूं मतलब जैसे पीठी आयो करने गई seconds within fraction of time में क्या होगा कि P2 execute हो गई ठीक है अब पीटू भेज दी मैंने इदर ठीक है अब पीटू जब इदर भेज दी तो यह यहां से हट जाएगी ठीक है अब मालो P3 ना IO complete किया तो वो ready Q में जाके P3 यहां चला जाएगा ठीक है यहां पर P2 execute हो रहा है ठीक है अब P3 को बाद में मुखा कभी मिलेगा ठीक है यह मैं डिसकुस करना चाह रहा था तो हमें समझागे कि किस तरीके से एक process की different life cycles चलती है ठीक है अब आगे discuss करते हैं हम अब different type के Qs की बात करते हैं ठीक है सबसे पहले हम बात करते हैं job Q की ठीक है तो job Q के अंदर क्या होता है कि process जो है वो new state में रहती है तो जितने भी processes new state में पढ़ी होती है उसको मैं job Q में रखता हूं ठीक है अब मालो मैं बना देता हूं यह job Q है हमारी तो यह basically मालो पी-टू-पी-थ्री करके इसनी सारी processes पढ़ी हुई है ठीक है जॉब क्यूंअ अब जॉब क्यूंए ना इस सारी processes new state में ठीक है यह सारी process new state से ready state में जाएंगी राइट हमने डिसकस किया यह सारी process new state से ready state में जाती है तो इस काम को करने के लिए जो code यूज होता है जो software य इसको मैं जोब कि उठा के प्रोसेस जो रेडी स्टेट में जाती है यह काम करने वाला जो मोड्यूल है जोब नाम भी है लॉंग टॉम स्केडूलर भूल रहा हूं मैं बताता हूं अब कि नूज में जाने से पहले यहां पर मैं पता था कि तो कीइस को सब्सक्राइब से चायताइब तो यह वाला इसमेश काम यह टालना जो काम से अथा ले जाके ज़ाकर यह तके काम मेरा करता करता है इसके बारे मैं फूरी देर में आएंगे तो अभी मैं इसको जॉब स्केडूलर ही बोल लेता हूं तो बैसिकली क्या कर रहे हूं यह बहुत बड़ा पूल है डिसके अंदर बहुत बड़ा पूल है वहाँ पर बहुत सारे रेडी टू वी एक्जेक्यूटेड प्रोसेस बेसिकली प्रोग्राम्स पड़े करता है तो रेडी क्यू से बड़नी स्टेट में डालने का काम करता है cpu भी स्केडूलर तो ऐक माड्यूल जिसको मैं शॉट टम मुड्यूट बोलता हूं वह क्या करता है प्रोग्रांच को डिस्पैच करता हूं ने बल करता हूं तो यह मेरे दो टाइप के सकता हूं सक्कैर या ना की एक है इसको डूसरा यूद्र नहीं इसलिब सत्छा मेरा है sólo हुआ अनुसको फिक करने के बाद उनको अडाद में डाल रहा है यहां से ready statement डालने का काम पूरा जॉब स्केडूलर का अटिक है और ready state से running state में जाने का काम डालने का काम कौन सी process जाएगी यह decision लेने का काम cpu स्केडूलर का ठीक है तो यह हमने समझ आ गया है अब job scadula को long term scadula क्यों बोलते हैं long term इसके बूलते हैं यह लॉंग टर्भ शॉट तर्वन फ्रिक्वेंशी पर डिपेंड कर रहा है तो तैम करते हैं अब मैं बोलूं कि जो स्केडूल होता है ना बहुत हाइब एक 2 सेकंड के डिफेर्ट्स पर काम कर रहा होता है उसका बीच का मैं बोल सकता हूं कि जो आइडल टाइम है ना बहुत कवह होता है कैसे कि मालो एक प्रोसेस है एक प्रोसेस P1 यहाँ पर थी ठीक है यहाँ यहाँ पर जा गए स्केडूल हुग अब रनिंग करने के बिदिन एक जिस अपर फ्रेक्शन सेकेंड में उसको आयो के साइकल के बाद उसको हाया कि आयो करने जाना है तो आयो लागत तो इसा हुआ तो क्या होगा कि सीप्यू जो है आइडल बैठा रहेगा हमने पहले डिसकर किया सीप्यू आइडल नहीं बैठा है तो इस केस में जो फ्रिक्वेंसी है ना जॉब स्केडूल को वापस रिस्टार्ट करने की या फिर जो इसको आइडल टाइम हो सबसे कम रखेंगे जल्दी जल्दी उसको बोल जैसे सीप्यू खाली मिला तब बोई और प्रोसेस जैसे पीवन या पीठी पड़ी पड़ी है तो मैं बोल सकता हूं कि की प्यू स्केडूलर को शॉर्ट टर्म स्केडूलर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उसका बीच का जो आइडल टाइम है वह बहुत कम है वह बहुत ही पर काम कर रहा है ठीक है जल्दी जल्दी बैसिकली कोई डीले नहीं ले रहा हूं जैसे उसको शॉर्ट टर्म स्केडूलर रहा हूं और जॉब स्केडूलर थोड़ा साल सी है मतलब वह थोड़ा इडल टाइम ज्यादा होता है वह मैं कह सकता हूं हर एक मिनट बाद चेक करत है वह हर एक मिनट बाद चेक करता है मतलब मालो टी कोल टू जीरो टाइम पे उसने पांच जॉब्स उठाके डिक्यू में डाल दी ठीक है फिर टी जीरो प्लस एक मिनट बाद वह जाके दुबाद चेक करेगा क्या कोई और जोब आई है के दरवाजे पे कि उसको रेडिक् प्रोग्रामिङंग्य देवेल मट्य प्रॉगामिंग्य को मतलब एक बारी में कितनी सारी प्रोशेश apologize के तो डीओ डीक्यू में तो मैं कौन मैं सकता हूं कि कौन इसको मैं बोल सकता हूंắng है किकौन इसको मैं करे रहा है तो तो यही था इस वीडियो के लिए तो आपको यहां पर क्या क्या सीखने को मिला करते हैं सबसे पहले हमने देखा कि process की स्टेट्स होती है क्या होती है पूरी लाइफ सेकल में रिवाल करता है सबसे पहले न्यू स्टेट होती है हमारी फिर रन स्टेट भी होती है वेटिंग डेडी टर्मिनेटेट सब के बारे हमने डिसकस किया यह जो पर्टिकुलर प्रोसेस को फिर यहां से जो सीप्यू स्केडूलर प्रोसेस को डिस्पैच करता है एक्च्वल सीप्यू करने के लिए तो यह हो गया उसके बाद हमने डिसकस किया था कि process कि इतनी टाप की क्यूव होती है हमारी जॉब क्यू है और एक और क्यूव जो मैं हाँ डिसकस करना यहां पर पी षाला पए तो मैं चलीगए तो फिर दः लोगी तो यह भी क्यूव कि तरह हैं तो यह बी तरह ही जाती है है यहां पर आपका जॉब क्यों होता है तो मैं कह सकता हूं हमारे पास यह तो इस वीडियो के लिए इतना ही बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाया होगा कमेंट सेक्शन पर लिखके जाओ कैसा आपको मज़ा रहा है कि नहीं प्रोसेस पढ़ने में ठीक है और तो मिलते हैं बाई